चलिए आज की वीडियो में सीखते हैं एक और नई चीज़। ये जो आप देख रहे हैं ऐसे पत्थर पत्थर जैसा, ये क्या होता है? Lakh dana. अब पेंटिंग के टाइम पे आपको क्या होता है, कई बार गेट पेंट कराने पड़ते हैं। और गेट अगर इस टाइप के यानी सागवान के गेट हो तो इनके ऊपर आप डायरेक्ट पेंट नहीं कर सकते, जो आपका पेंट नॉर्मल आता है। तो इनके ऊपर क्या करना होता है, पहले इनकी होती है नॉर्मल सी सफाई, और इससे ही रिलेटेड है ये Lakh dana. अब मैं आपको बताता हूँ Lakh dana इस दरवाजे की पेंटिंग, इसकी पॉलिशिंग के किस काम आता है। अब वीडियो में साथ साथ नई एक और चीज़ इंट्रोड्यूस करते हैं, that is this French polish, जिसका यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंच पॉलिश थिनर, इसको हम स्पिरिट भी कहते हैं। तो आपको क्या कर लेना है, ये एक बॉटल ले लेनी है स्पिरिट की और यही अपना Lakh dana ले लेना है। तो ये बेसिकली Lakh dana जो होता है 1400 से 1500 के आसपास का किलो मिलता है। तो आपको क्या करना है, गेट के हिसाब से, यानी मैं अभी 200 ग्राम Lakh dana लाया हूँ और ये एक बॉटल स्पिरिट की लाया हूँ। तो अब क्या करना है, इस स्पिरिट की बॉटल, ये जो फ्रेंच पॉलिश की थिनर है, इसके अंदर आपको Lakh dana मिला देना है। यानी आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सारा Lakh dana यहाँ पे नीचे पड़ा हुआ है, और इसको बस 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है, जिससे क्या होगा, स्पिरिट के अंदर, ये जो पॉलिश है थिनर के अंदर इस Lakh dana का कलर आ जाएगा। यानी कलर बनाने के लिए हम ये पूरा सोल्यूशन बनाते हैं। अब जैसे मेरे भैया अप्लाई करेंगे अब ये गेट पे, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, तो एक और चीज़ बता देता हूँ जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं करी है, कि भाई मैंने आपको स्पिरिट और Lakh dana का तो यूज़ बता दिया कि इससे आपका नेचुरल कलर आ जाएगा, भाई वुडन का जो भी सागवान का या कोई भी गेट है, उसके साथ साथ अब आपके पास नेचुरल कलर अप्लाई हो जाएगा। इससे अप्लाई करना मैं आपको बता देता हूँ अभी। उसके बाद आपको एक फिनिशिंग के लिए एक पॉलिश आती है, कैन में मिल जाएगी आपको, वो पॉलिश भी ख़रीदनी पड़ेगी एक फाइनल लुक के लिए। तो अब बात कर लेते हैं वापसी इसको अप्लाई कैसे करना है, कि इसको हमने क्या किया, आधे घंटे तक सेटल डाउन कर दिया, और अब आप कलर भी देख सकते हो, बॉटल का कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसके बाद आता है फिल्टरेशन का काम, कि आपको एक वही सूती कपड़ा, धोती वाला कपड़ा आपको पेंटिंग के लिए बोला जाएगा, धोती वाला कपड़ा एक रख लो मग्गे पे, और इसको आपको क्या करना है, जो Lakh dana था उसको अलग करके ये पानी अलग कर लेना। तो पानी के अंदर Lakh dana के सारे कलर वगैरह सारे आ चुके हैं, और ऐसे ऐसे दाना कलर कर लेना है। तो ये आपके पास प्रॉपर एक सोल्यूशन बन गया। अब आप क्या करेंगे, धोती का थोड़ा सा और कपड़ा लेंगे, यानी धोती का कपड़ा या फिर कोई भी सूती कपड़ा होना चाहिए, और जिस तरह से हमारे भैया बता रहे हैं उस तरह से आपको ये पूरा ऐसे बना लेना है, ऐसे प्रॉपर एक फ्लैट सरफेस सा। और क्या करेंगे फिर इसके अंदर प्रॉपर डिप करेंगे इस जो सोल्यूशन बना है। एंड then जैसे आप देख सकते हो ये मेरे एक पूरा आके पूरा इसको अप्लाई कर देना है। तो यार ये जो पूरा Lakh dana और ये जो स्पिरिट और इसके बाद जो पॉलिश लगेगी, ये सागवान के दरवाजे हों उन्हीं में ही एप्लीकेबल है। अगर कोई और आपका नॉर्मल दरवाज़ा है उसके अंदर आप प्रॉपर एक ब्राउन कलर आता है, गोल्डन ब्राउन कलर आता है, आप वो लेके भी प्रॉपर करा सकते हैं। इतना महंगा और इतने झंझट के उसके अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर ऐसे इस तरह का कोई महंगी लक्कड़ वाला है या फिर सागवान या फिर और कोई महंगी लक्कड़ का कोई दरवाज़ा है तो आप ये वाला टेक्निक अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इनके ऊपर आपने अगर गोल्डन ब्राउन कलर कर दिया तो बिल्कुल बेकार, इसका जो नेचुरल लुक है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा।
यार वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. जो आप लव एंड सपोर्ट दिखा रहे हो चैनल पे उसके लिए भी बहुत थैंक यू. चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो इन्फॉर्मेशन लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। Then good bye.